Hello everyone and welcome back to UGC NET Mentor. I hope you are doing well. Guys, आज के इस वीडियो में हम एनालिसिस करेंगे 13 October को सेकंड Shift में हुए वाले एग्जाम का। तो चलिए स्टार्ट करते हैं फटाफट से। वैसे मैं बता दूं कि जो एनालिसिस मैं कर रहा हूं वो एक स्टूडेंट ने मुझे कन्वे करें टॉपिक्स, इनका नाम रिया सोनी है, रिया स्टडी यूट्यूब करके, और इन्होंने क्वेश्चन बताए। अगर आपका एग्जाम था तो आप भी कमेंट करके बता सकते हैं कि और किस तरह के क्वेश्चन एग्जाम में पूछे गए थे। तो चलिए डिस्कस करते हैं। इन्होंने बताया कि आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज जो सीरीज मैंने बताई थी, आप लोगों को कर, बोला था, रिकमेंड की थी कि कर लेना, उसमें से डायरेक्ट क्वेश्चन एग्जाम में देखने को मिले हैं। गाइज आप यहाँ पे देख सकते हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट सीरीज करके मैंने चलाई थी, most important MCQ series class one two three four करके, छोटी छोटी क्लासें, आठ आठ दस दस मिनट की क्लासें थी ये, और यहाँ से डायरेक्ट क्वेश्चन एग्जाम में देखने को मिले हैं। ऐसा मैं नहीं, ऐसा स्टूडेंट बोल रहे हैं जो इस एग्जाम में अपीयर करके आए हैं। गाइज इसके अलावा डेटा इंटरप्रिटेशन बताया इन्होंने कि बहुत ही ज़्यादा मॉडरेट था, जिसमें कंपनी गिवन थी, छः कंपनियां थी और 6.5 करोड़ टोटल सेल गिवन थी, और इस तरीके से क्वेश्चन गिवन था, प्रॉफिट रेट वगैरह निकालने का क्वेश्चन था। तो मैंने जैसे कि आपको बताया था कि टेबल बेस्ड क्वेश्चन ही बढ़ रहे हैं आज के टाइम पर, तो टेबल बेस्ड क्वेश्चन ही आएगा आपके एग्जाम में। हायर एजुकेशन में बहुत ही ईजी क्वेश्चन थे, क्योंकि यूनिवर्सिटी एजुकेशन कमीशन का पूछा गया था अध्यक्ष कौन था, तो श्री राधा कृष्णन जी इसके अध्यक्ष थे। तो इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछा गया था। जैसे कि आप सभी को पता है कि जितने भी हायर एजुकेशन के रिलेटेड कमेटीज वगैरह बन चुकी हैं, उन सभी कमेटीज को उन्होंने बताया था कि हार्डली चार पांच कमेटी हैं जो बनी है हायर एजुकेशन से रिलेटेड, तो इनको अच्छे से पढ़ लो, यहीं से क्वेश्चन बार बार बनते रहते हैं। तो देखिए इस शिफ्ट में, इस वाले शिफ्ट में बना भी था क्वेश्चन। इसके अलावा गाइज यहाँ पे इन्होंने बताया कि एक क्वेश्चन था पॉलिसी के ऊपर, सम मैन आर ऑनेस्ट का इक्वल कौन सा होगा, और ऑप्शन गिवन थे इस तरीके से कि some man are not honest, some man are not dishonest, इस तरीके से कुछ गिवन था। तो गाइस देखिए पॉलिसीज के ऊपर तो मैंने आपको काफ़ी डिटेल में एक लेक्चर दिया था, और यहाँ पर मैं इस लेक्चर की बात कर रहा हूँ क्लास नंबर 15 जो थी इंपॉर्टेंट टॉपिक सीरीज की, इसमें मैंने आपको फॉर्मल इनफॉर्मल पॉलिसीज के बारे में बताया था, और क्लास नंबर 14 में मैंने कुछ और I think MCQs वगैरह की भी प्रैक्टिस करवाई थी। तो देख लेना, इंपॉर्टेंट टॉपिक सीरीज का लिंक आपको इसी वीडियो के description box and comment box में मिल जाएगा, नहीं देखा तो अभी तक एक बार चेकआउट कर लेना। इसके अलावा गाइस देखिए एक क्वेश्चन पूछा गया था आपका नंबर सीरीज के ऊपर, तो नंबर सीरीज का क्वेश्चन जो था इसमें आपको ऑड वन आउट बताना था, ऑड नंबर बताना था कि ऑड नंबर कौन सा है। यहाँ पर मिसिंग नंबर का क्वेश्चन नहीं था, ऑड नंबर का क्वेश्चन पूछा हुआ था। तो देखिए अगर आपने मेरी नंबर सीरीज की वीडियो देखी तो मैंने वहाँ पे वहाँ पे आपको यही बताया था कि आपको सोचना सिखाया था कि क्वेश्चन को सोचना कैसे, सॉल्व तो कोई भी कर देगा, सोचना कैसे, जब आपके सामने स्क्रीन पे क्वेश्चन आएगा तो क्वेश्चन को देख करके क्या सोचेंगे जिससे आपका क्वेश्चन सॉल्व हो जाए। तो मैंने आपको वहां पे बताया था कि जब नंबर इंक्रीजिंग ऑर्डर में हो और नंबर बहुत ज्यादा गैप नहीं है उनके बीच में, इसका मतलब है कुछ ना कुछ एडिशन चल रहा है वहां पर। तो अगर आप हम उसी ट्रिक को फॉलो करते हुए इस क्वेश्चन को करें तो देखिए पाँच और दस के बीच में कितने गैप है, पाँच का गैप है, मतलब यहाँ पर प्लस फाइव चल रहा है। फिर फाइव और टेन के बीच में कितने गैप है, सेवन का गैप है, ठीक है। नेक्स्ट नंबर में कितने गैप है, सात इधर तीन और वो चार तीन सात, हाँ देन अगेन सेवन का गैप है। और नेक्स्ट नंबर चौबीस और सैंतीस के बीच में कितना गैप हो जाएगा, सात में चार गया तीन और तीन में दो गया एक, तेरह, थर्टीन का गैप है। तो आप देखेंगे गाइस कि यहाँ पर जो सीरीज बन रही है ना, ये वाली कुछ अटपटी से सीरीज बन रही है। तो यहाँ पर समझ में आपको सीरीज तब आएगी जब आप थोड़ा सा और अच्छे से ऑब्जर्व करेंगे कि यहाँ पर जो गैप बनेगा वो दो दो का गैप बन रहा है। यहाँ पर जो गैप बनेगा ना, दो का अगर मैं गैप बना देता हूँ, जैसे सपोज करो यहाँ पर सेवन है, तो यहाँ पर सेवन ना होकर के अगर मैं यहाँ पर नाइन कर देता हूँ तो यहाँ पर जो नंबर है वो चौबीस के बदले क्या हो जाएगा, छब्बीस हो जाएगा। तो अगर मैं सीरीज को कुछ इस तरीके से बना दूं कि पाँच है, फिर दस है, फिर सत्रह है, फिर आपका छब्बीस है, देन उसके बाद आपका थर्टी सेवन है। अगर सीरीज आपकी इस तरीके से हो जाएगी तो आप ध्यान से देखिए कि इनके बीच में गैप पाँच का हो जाएगा, इनके बीच में गैप सात का हो जाएगा, इनके बीच में गैप नाइन का हो जाएगा, इनके बीच में गैप इलेवन का हो जाएगा। तो इसका मतलब है कि इन सभी के बीच में दो दो का गैप चल रहा है, है ना। तो इस तरीके से जो आपकी सीरीज है वो कंप्लीट हो जाएगी। तो इसका मतलब जो नंबर है वो गलत नंबर कौन सा है, वो गलत नंबर है चौबीस। तो चौबीस के बदले क्या आना चाहिए, छब्बीस आना चाहिए। तो इस तरीके से आपको इस क्वेश्चन को समझना था और सॉल्व करना था। वैसे मैं आपको बता दूं बता दूं कि ऑड वन आउट निकालना वाला निकालने वाला क्वेश्चन थोड़ा सा कंपैरेटिवली टफ माना जाता है as compare with missing number निकालने वाला, बिकॉज मिसिंग नंबर में क्या होता है कि आपको जो उसके बीच में लॉजिक लग रहा है वो इजीली समझ में आ जाता है, और इसमें क्या होता है कि बीच में कोई नंबर अगर गलत दिया हुआ है तो फिर लॉजिक जो है वो खराब हो जाता है, फिर आपको लॉजिक लगाना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। तो, तो बस यही है गाइज। इस, इसके बाद क्वेश्चन पूछा गया था आपका आरसी भी थोड़ा सा मॉडरेट लेवल का था, ऐसा इन्होंने बताया। और रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन की क्वेश्चन को मैंने बताया था कि किस किस तरीके से आपको सॉल्व करना है, कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स मैंने आपको समझाए थे। नहीं देखा तो देख लेना, सिंपली आप सर्च करेंगे यूट्यूब पर UGC NET MENTOR के नाम से, तो सर्च करने के बाद आगे लिख देना रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन, ऐसे करके सर्च करोगे तो वीडियो आ जाएगी जिसमें मैंने आपको टिप्स एंड ट्रिक्स बताई थी कि मिनिमम टाइम में आप किस तरीके से रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन के क्वेश्चन को अच्छे से सॉल्व कर सकते हो। सिंपल इंटरेस्ट का क्वेश्चन था और एक सेलर वन के जी की चीज़ को सात सौ साढ़े सात सौ ग्राम में बेचता है, इस इस तरीके का क्वेश्चन था। एग्जैक्ट क्वेश्चन याद नहीं है स्टूडेंट को तो मैंने इसको कंप्लीट क्वेश्चन डाला भी नहीं है। तो कहने का मतलब है कि इंटरेस्ट पे क्वेश्चन बन रहे हैं। आज मॉर्निंग की शिफ्ट में भी सिंपल इंटरेस्ट पे क्वेश्चन पूछा गया था। वैसे मैं बता दूं कि सिंपल इंटरेस्ट पे क्वेश्चन काफी ईजी होते हैं, अगर आप थोड़ा सा भी दिमाग लगाओगे तो क्वेश्चन आपसे इजीली हो जाएगा। एवरेज का क्वेश्चन गिवन था, 15 स्टूडेंट्स एंड टीचर की एज का एवरेज गिवन था और इससे रिलेटेड कोई क्वेश्चन पूछा हुआ था। तो एवरेज के क्वेश्चन भी काफी ईजी होते हैं, अगर आप थोड़ा सा कॉन्सेंट्रेट करेंगे तो ईजिली आपसे क्वेश्चन हो जाएगा। इसके अलावा इस रूसा का पर्पस पूछा हुआ था, उच्चतर शिक्षा अभियान जो करके राष्ट्रीय उच्चतर शिक्षा अभियान, इसकी फुल फॉर्म है रूसा की, अच्छे से याद कर लीजिए। It is a holistic scheme of development for higher education in India, initiated in 2013 by Ministry of Education, Government of India. The centrally sponsored scheme aims at providing strategic funding to higher educational institution throughout the country. तो कंट्री के अंदर हमारे जो है ये स्कीम जो है वो हमारे सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से लॉन्च की गई स्कीम है, 2013 में स्टार्ट की गई थी और स्पेशली इसको हायर एजुकेशन के पर्पज से बनाया गया था। नाम से ही पता चल रहा होगा कि उच्चतर शिक्षा अभियान है ना।
तो इसके अलावा गाइस कम्युनिकेशन में सेवन ट्रेडिशन से रिलेटेड कोई क्वेश्चन था, I don't know कोई क्वेश्चन किस तरह का क्वेश्चन था, मुझे समझ नहीं आया ये, बट कम्युनिकेशन से भी क्वेश्चन पूछे गए थे। रैम, कैश मेमोरी, रोम से क्वेश्चन था कि कंप्यूटर को अगर शट डाउन कर दिया जाए तो कौन से, आई मीन शायद यहाँ पर मेमोरी होगा, कौन से मेमोरी से डेटा रिमूव हो जाता है। तो या तो रैम या फिर कैश मेमोरी होगा। आप लोग कमेंट करके बताना कि इसमें से कौन सा राइट आंसर है। अगर क्वेश्चन यही था तो, और अगर क्वेश्चन कुछ और था तो मैं भी शायद कुछ और आंसर हूँ, एग्जैक्ट क्वेश्चन पता नहीं चल पाया कि क्या क्वेश्चन था। न्याय फिलोसफी भी क्वेश्चन पूछा गया था प्रत्यक्ष प्रमाण पे। तो गाइस देखिए छह के छह प्रमाणास काफी इंपॉर्टेंट है, सारे के सारे प्रमाणास अच्छे से कर लो, सारे के सारे प्रमाणास आपके एग्जाम के पर्पज से इंपॉर्टेंट है। मैंने वैसे बता दूं कि इंडियन लॉजिक की मैंने थ्योरी भी करवा रखी है यूट्यूब पर, प्लस मैंने एमसीक्यूज की प्रैक्टिस भी करवा रखी है आपको। तो अभी तक नहीं देखा तो देख लेना, आपको सिंपली सर्च करना है UGC NET MENTOR, आगे लिख देना इंडियन लॉजिक। सर्च करोगे तो वीडियो आ जाएगी, छोटी सी वीडियो, 10 से 15 मिनट की वीडियो, जिसमें आपको कंप्लीट थ्योरी मैंने आपको समझा रखी है प्रमाणास की। छह के छह प्रमाणास मैंने विद एग्जाम्पल चीज़ों को आपको एक्सप्लेन किया हुआ है, तो आप इन चीज़ों को जो जरूर से जरूर गो थ्रू कर लें। इसके अलावा आर एफ I D पे क्वेश्चन था, तो आर एफ I D क्या होता है, रेडियो फ्रिक्वेंसी आइडेंटिफिकेशन, ये इसकी फुल फॉर्म होती है। Refers to a wireless system comprised of two components, tags and readers. That reader is a device that has one or more antenna that emit radio waves and receive signal back from the RFID tag. तो गाइज ये आपके रेडियो से रिलेटेड आपका एक, एक, एक कह सकते हैं कि एक तरीके से एक वायरलेस सिस्टम है जो कोई जो कि रेडियो आपके जो फ्रिक्वेंसी उनको पकड़ने का काम करता है। इसके अलावा इन्होंने बताया कि इस बार सबसे ज़्यादा क्वेश्चन जो थे स्टेटमेंट बेस्ड थे, स्टेटमेंट वगैरह से रिलेटेड, स्टेटमेंट वन, स्टेटमेंट टू इस तरीके से क्वेश्चन गिवन थे। और आपका रीजन, रीजन एंड Assertion वाले जो क्वेश्चन होते हैं, Assertion एंड रीजनिंग वाले, तो उससे रिलेटेड भी क्वेश्चन बनते ही बनते हैं। यूआरएल से रिलेटेड क्वेश्चन था, यूआरएल की फुल फॉर्म सभी को पता होगा, यूनि क्या फुल फॉर्म होती है इसकी, यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर करके इसकी फुल फॉर्म होती है। तो ये इस पर क्वेश्चन पूछा गया था, तो इसको अच्छे से कवर कर लेना। इसके अलावा हंसा मेहता से आया था, कुछ गोल पूछा हुआ था, इससे रिलेटेड कोई क्वेश्चन था, एग्जैक्ट क्वेश्चन नहीं पता। हाँ, एक क्वेश्चन पूछा गया था कि हिंदू कॉलेज एंड बनारस किसने, हिंदू कॉलेज, हिंदू बनारस यूनिवर्सिटी होगा शायद, किसने स्टेब्लिश की थी? तो I think राजा राम मोहन रॉय ने स्टेब्लिश की थी। एक बार चेक कर लेना इस चीज को गूगल करके। डोमेन नेम से क्वेश्चन पूछा गया था डब्ल्यू डब्ल्यू और यूआरएल से रिलेटेड, तो वर्ल्ड वाइड वेब इसकी फुल फॉर्म होती है, इसकी फुल फॉर्म क्या होती है, यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर। तो जैसे कि आप सभी को पता है कि जो स्टार्टिंग में एच टी टी पी लगा दोगे तो वो आपका यूनि यूआरएल बन जाएगा, और स्टार्टिंग में अगर आप ये नहीं लगाते हो तो ये आपका डोमेन बन जाता है ना, जिसको हम डोमेन कहते हो। डोमेन नेम क्या होता है, जिसमें आपका एच टी टी पी नहीं लगा होता है, तो ये आपका डोमेन बन जाता है ना। इसके अलावा सब डोमेन होता है आपका डब्ल्यू डब्ल्यू डब्ल्यू, और इसको डोमेन कहेंगे। और ये आपका डॉट कॉम जो होता है वो आपका टॉप लेवल डोमेन माना जाता है, टॉप लेवल डोमेन होता है। तो ये रहता है। एच टी टी पी के फुल फॉर्म भी I think आपको पता होगी, हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल, तो ये भी इंपॉर्टेंट है आपके लिए, इसको अच्छे से याद कर लेना।
इससे रिलेटेड भी क्वेश्चन एग्जाम में कई बार बन जाते हैं। इसके अलावा गाइस रिसर्च में रिलायबिलिटी से तो क्वेश्चन था, split method, inter, inter test, test retest का क्वेश्चन गिवन था। स्वयं प्रभा से क्वेश्चन गिवन था, तो मैं आपको बता दूं कि स्वयं, स्वयं प्रभा एंड मूक मैंने काफी अच्छे से डिटेल में आपको कवर करवाया हुआ है। क्लास नंबर थर्ड है हमारी इंपॉर्टेंट टॉपिक सीरीज, जो कि हमारे इसी चैनल पे अवेलेबल है। ये जो सीरीज है इसका लिंक आपको इसी वीडियो के description box and comment box में मिल जाएगा, तो एक बार जरूर से जरूर गो थ्रू कर लें इस चीज़ को। इसके अलावा गाइस कार्बन डाइऑक्साइड से क्वेश्चन पूछा हुआ था, किसी गैस से रिलेटेड क्वेश्चन था, तो पॉल्यूशन से रिलेटेड तो क्वेश्चन बनते ही बनते हैं। अब गाइस देखिए पेपर वन पेपर टू का सिलेबस काफी लेंथी होता है, तो अगर आपको इस एग्जाम को क्रैक करना है तो मिनिमम पाँच से छः महीने आपको देने पड़ेंगे अच्छे से, तभी आपका एग्जाम अच्छे से क्रैक हो जाएगा फर्स्ट अटेम्प्ट में। तो इसके लिए अपकमिंग सेशन के लिए हमने नया बैच स्टार्ट कर दिया है। आप यहाँ पर ऑल टेन यूनिट्स जो हैं इस क्रैश कोर्स, आई मीन इस कोर्स के अंदर आपको कंप्लीट टेन यूनिट्स के लेक्चर्स मिल जाएंगे, नाइन्टी फाइव मॉक टेस्ट मिल जाएंगे एंड लास्ट टेन ईयर्स के प्रीवियस क्वेश्चन भी आपको अवेलेबल करवा दिए गए हैं। लास्ट ऑल टेन यूनिट्स के नोट्स हैं ताकि आप प्रॉपर तरीके से रिवीजन कर सकें। एमसीक्यूज के थ्रू प्रैक्टिस भी करवाएगी आपको, अलग से लेक्चर्स बनाए गए हैं इसके लिए। रीजनिंग एंड मैथ्स के लिए अलग से फोकस करके आपको पढ़ाया गया है बेसिक से एडवांस लेवल तक, ताकि आपके ये वाले टॉपिक भी अच्छे से कवर हो जाएं। अभी एट प्रेजेंट ट्वेंटी परसेंट का डिस्काउंट चल रहा है, तो फटाफट से इनरोलमेंट अपना करवा लीजिएगा अगर आप अपनी प्रिपरेशन अच्छे से करना चाहते हो। Three month, six month, twelve month अलग अलग ड्यूरेशन के कोर्सेज अवेलेबल हैं, बट मैं मेरी तरफ से सिक्स मंथ का कोर्स आपके लिए रिकमेंडेड रहेगा, बिकॉज सिक्स मंथ में आपकी अच्छे से प्रिपरेशन हो जाएगी, रिवीजन हो जाएगी प्रॉपर तरीके से और मॉक टेस्ट के थ्रू प्रैक्टिस भी हो जाएगी। तो फटाफट से अपने मोबाइल फोन में यूजीसी नेट मेंटर के नाम से एंड्रॉइड ऐप इंस्टॉल कर लीजिए। यहाँ पर content Hindi medium, English medium दोनों में रखा गया है ताकि किसी को कोई इशू ना आए। इस ऐप का लिंक आपको इसी वीडियो के description box and comment box में मिल जाएगा। इसके अलावा गाइज आपने अभी तक टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन नहीं किया तो कर लेना, वहाँ पे भी आपको इन सभी क्लासेस के लिंक मिलते रहते हैं। इस वीडियो में इतने गाइज, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Till then keep watching UGC NET Mentor. Thank you so much.